क्या आपका अकाउंट Bank of India के अंदर है और आपको Bank of India की तरफ से एक मैसेज प्राप्त हुआ है, जिस मैसेज में बताया गया है कि ckycr आपको करना अनिवार्य है, यानी कि आपसे चौदह अंकों का ckyc number मांगा गया है और आपको ये kyc करना अनिवार्य है, ऐसा उस मैसेज में बताया गया है। तो क्या होता है ckycr number, ये आपको कहाँ से मिलेगा और ckycr का फुल फॉर्म क्या है, किस तरीके से इस kyc को आप करेंगे, इसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पे बने रहें। जैसा कि आपको इस तरह का मैसेज Bank of India की तरफ से मिला है, सबसे पहले हम समझेंगे ckyc का मतलब क्या होता है। तो इसका मतलब जो होता है central kyc registry. ckyc का मतलब होता है central kyc registry, इसका फुल फॉर्म पूरा होता है। और ये अगर आपको मैसेज मिला है तो इस मैसेज को आप समझने की कोशिश करेंगे। पहले आपको ये मैसेज कुछ लोगों को इंग्लिश व हिंदी दोनों में देखने को मिल रहा है, यानी कि हम यहाँ पे इसका हिंदी में पढ़ने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। प्रिय ग्राहक, आरबीआई निर्देश निर्देशों के अनुसार ckycr चौदह अंकों का अनिवार्य है। कृपया अपना ckyc ID number जमा करें यदि आपके पास उपलब्ध हैं, अन्यथा नियमित बैंकिंग सेवाओं का लाभ उठाने के लिए कृपया आज से पंद्रह दिनों के भीतर शाखा में kyc दस्तावेज जमा करें। यदि पहले ही जमा कर दिया गया है तो इसे अनदेखा करें BOI। यानी कि इसमें बताया गया है कि आपको ckyc करना अनिवार्य है, अगर आप नहीं करते हैं तो आपकी बैंकिंग की सेवाएं वो रोक दी जा सकती हैं। अगर आपको ckyc number नहीं याद है, आपको ckyc number अपना नहीं पता है, तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि आप अपने नज़दीकी जो बैंक है, आपका जो ब्रांच है, जहाँ पे आपका अकाउंट है, वहाँ जाकर आपको kyc document submit करवाने होंगे। अब kyc document कौन-कौन से आपको वहाँ पे सबमिट करवाने हैं, उसके लिए आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपको अपने बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी और एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो वहाँ पे ले जाना है, ताकि आपका वहाँ पे ckyc यानी कि आपका जो kyc है वो अपडेट कर देंगे। उसके माध्यम से आपका ckyc भी वहाँ पे अपडेट हो जाएगा। अगर आपको चौदह नंबर का ckycr number याद नहीं है, तब आपको वहाँ पे एक दूसरा ऑप्शन बताया गया है कि आप अपने kyc document को लेकर ब्रांच जा सकते हैं, वहाँ पे आप अपना kyc करवा सकते हैं। उसके माध्यम से आपका ckyc जो अधूरा है वो वहाँ पे वो पूरा हो जाएगा। तो आप सभी को अगर ये मैसेज आया तो आपको अपना बैंक जाकर ये kyc complete करवा लेना है। अगर आप नहीं करवाते हैं तो आपकी जो बैंकिंग की सेवाएं हैं, आपके जो ट्रांजैक्शन है, आपके जो लेन देन अगर आप करते हैं वो कभी भी यहाँ पे रुक सकती हैं। आपको यहाँ पे मैसेज अगर आया है तो पंद्रह दिनों के भीतर ही आपको बैंक जाकर सबसे पहले ये काम आपको कंप्लीट करना होगा। इसमें दोनों ऑप्शन आपको बताए गए हैं कि आप ckyc अगर चौदह नंबर का अगर आपके पास हैं तो आप वो kyc कर सकते हैं। अगर आपके पास चौदह नंबर का ckycr number नहीं है तो आप डॉक्यूमेंट सबमिट करवा कर भी आप अपना ये kyc जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं।